हालो फैंस वेलकम टू अनाधर वीडियो आज की इस वीडियो के अंदर हम बनाने वाले हैं कुछ इस तरीके का हॉममेट जनेटर जो की टुटली हॉममेट होगी एन गाइस यह बहुत ही इजली वर्क करेंगी एन चैनल को सब्सक्राइब ने की होते प्लीज चैनल को सब्सक् फ्रेंड्स इस फ्री एनरजी जनेटर को बनाने के लिए आपको चाहिए कुछ इस तरीकी का डीवीडी में से मैंने इसे निकाला है जो की ओल्ड डीवीडी में आपको इसली मिल जाएगी टोटली गेर इसमें बना होता है और इसमें मोटर इंस्टॉल होती है तो फ्रेंड हो गाइज कुछ इस तरीके से इसकी टोटली गेयर जो होती है वह वर्क कर रही है और गाइज यह वर्क करने चाहिए क्योंकि इसका ही हमें बहुत ही जरूरी है तो फ्रेंज कुछ इस तरीके से आपको चेक कर लेनी है और इसके बाद की प्रोसेस मैं आपको बताता हूं तो क कुछ इस तरीके से यह वर्क कर रही है एंड आपको एक LED लेनी है एंड LED की positive and negative motor की positive leg पे and negative leg पे connect कर देनी है तो मैंने कुछ इस तरीके से sold कर दूंगा negative and positive point पे तो कुछ इस तरीके से मैंने negative and positive air पे LED को connect कर दिया इसको चेक करने के लिए तो देख सकते हो इसको यह जो गेर है इसे नचाने पर कुछ इस तरीके से LED वीलिंग करती है जो कि देख सकते हो कुछ इस तरीके से तो फ्रेंट्स इसे कुछ इस तरीके से नचाने से जो एनर्जी होती है यह मोटर जो 5 वोल्ट आउटपुट देती уж father again ऌतवी इसमें 5 volt इंपूड देने से मोटर वर्क करती है है तो कुछ इस तरीके से मैं इसमें छेद करूंगा जो गेर वाली है उसमें पुरी किसी भी नोकीले चीज को लगा करके इसे नचाने पर ये वर्क करती है देखका कुछ इस तरीके से जो फी काफी इंट्रेस्टिंग है आप इसे स्कूल प्रोजेक्ट के लिए यूज कर सकते हो जो कि काफी आसा नहीं से बनाना तो देन कुछ इस तरीके से देख सकते हो एलेडी ब्लिंग करती है एंड इस पे मैं आपको मोटर भी चला कर दिखाऊंगा और अलग-अलग तरीकी का एलेडी पीज चला कर दिखाऊंगा तो वीडियो में लास तक बनेड़ना अगर चैनल को सब्सक्राइब ने कियो हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को पर सेट के देना अपने फ्रेंडों के पास सेर भी कर देना तो फ्रेंज कुछ इस तरीके से मैं इस अटने ईएलेडी आप इसे ईजली इसमें चला सकते हो तो देन कुछ इस तरीके से Перी अरडि आप इजली घर पर बनाना चाहो तो एक पर ट्राई जुरूर करना देन कुछ उस ठरीके से मैंने इसे सोलड कर दिया है, सोल्ड करने एक ब्सकाद और क्लीकों मैं आपको चला कर लिखा रहे हूं जोकि कुछ इस ठरीके से मैं इसमें स्क्रूर ड्राइवर को लगा दिया आप इसे नचाने पड़िए अच्छे तरीके से वोलन्क करेंगी जोकि देखी सकते में है कितनी brighton बहुत यह टरीके सी व्लेंग कर तो तरीम बहुत अच्छे तरीके से अभी बना सकते हो अप इस पर चला करके दिखाऊँ गहुए जो कि brightness देख सकते हो इसका कितनी गजब की brightness देती है और बहुत ही अच्छे voltage आउटपुट आती है इसमें यह 100% workable project है इसे फैक मत जीगा यह बहुत ही easily आप बना सकते हो और आप एक बाद ट्राइ जरूर किजीगा 100% workable project है जो कि देखी सकते हो without battery की बदद से चलती है only for motor जो कि motor चलती है और उससे 5 volt output आती है जिसकी मदद से यह LED बिलिंग करती है और मैं इस पे आपको motor को चला करके दिखाऊंगा जो कि कुछ इस तरीके से है and कुछ इस तरीके से मैंने motor को लिया है जो कि यह 3 volt या 5 volt से चलती है और उस पे प्रोपेलर लगा दिया है ताकि आपको पता चले कि यह motor चल रही है then कुछ इस तरीके से negative and positive wire को एक साथ connect कर देंगे कुछ इस तरीके से जो कि मैं कर रहा हूं and इसलिए वर्क कर रही है तो कुछ इस तरीके से आप इसे connect कर देना एंड उस पे जो होल किया था उस पे screwdriver को लगा देनी है और देख तो कुछ इस तरीके से जा रही है फैन भी काम कर रही है तो आप इसलिए घर पर ट्राइब कर सकते हूं तो वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करना मत बुलिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके जाना तो थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई